दूसरे चरण का मतदान खत्म हो गया, लेकिन कुछ ऐसे भी मतदान केंद्र रहे जहां एक भी वोट नहीं पड़ा। कारण जान के आप हैरान हो जाएंगे। कहा जा रहा है कि इन मतदान केंद्रों के मतदाता स्थानीय समस्याओं से इतने परेशान थे कि इन्होंने मतदान बहिष्कार का मन पहले से ही बना लिया था। ऐसा सिर्फ किसी एक बूथ पर नहीं बल्कि दो बूथों पर हुआ है। इन दोनों बूथों को मिलाकर लगभग 700 मतदाता है, लेकिन कल मतदान के दिन एक भी मतदाता वोट देने अपने मतदान केंद्र पर नहीं पहुंचा। मामला बेगूसराय का है, आगे आपको इसकी पूरी जानकारी देंगे, लेकिन उससे पहले अपना परिचय दे दूं। नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप देख रहे हैं Janta Junction. मामला बेगूसराय के बछवाड़ा विधानसभा क्षेत्र का है। बेगूसराय के बछवाड़ा विधानसभा क्षेत्र के अंतर्गत एक गांव आता है चेरिया। यहां के लोग बहुत समय से नदी पर पुल के ना होने से काफी समस्याओं का सामना कर रहे हैं और आखिरकार इस चुनाव में चेरिया गांव के लोगों का सब्र जवाब दे गया। सारे लोगों ने मतदान बहिष्कार का फैसला लिया और अंतिम समय तक उस फैसले पर अड़े रहे। जब इस मामले की जानकारी मतदान करा रहे कर्मियों को मिली, तब उनके द्वारा इस मामले की जानकारी अधिकारियों तक पहुंचाई गई, जिसके बाद प्रशासनिक अधिकारी गांव में पहुंच गए। अधिकारियों द्वारा ग्रामीणों को मनाने का भरसक प्रयास किया गया, लेकिन गांव वालों ने साफ-साफ कह दिया कि अब जब तक पुल नहीं बनेगा वोट भी नहीं करेंगे। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक ग्रामीणों ने बताया कि लोकसभा चुनाव में यहां से केंद्रीय मंत्री Giriraj Singh वोट मांगने आए थे और उस चुनाव में चेरिया की जनता ने भारी बहुमत से मंत्री जी को जीत भी दिलाई थी। Giriraj Singh ने चुनाव के वक्त ग्रामीणों को आश्वासन दिया था कि पुल की समस्या का निदान करेंगे। इसके लिए वे अपनी एक शॉल भी वहां छोड़कर गए थे और कहा था कि जब पुल का शिलान्यास करने के लिए आएंगे तब यहां से अपनी शॉल लेकर जाएंगे। उसके बाद से न Giriraj Singh कभी इस गांव में आए और ना ही उनका शॉल गया। वैसे हमारे यहाँ का पुराना नियम है कि नेताजी लोग जनता के बीच केवल चुनाव के वक्त जाते हैं, तो ऐसे में मंत्री जी का चुनाव के बाद उस गांव में जाना लाजमी था ही नहीं। अब फिर जब चुनाव आएगा तब देखा जाएगा कि साल के बाद अब और कौन सा कार्ड खेलना बाकी है। बाकी आपके जानकारी के लिए बता दूं कि बेगूसराय इस बार बाढ़ से भी पूरी तरह प्रभावित हुआ था और उस समय भी लोगों में अपने नेता के प्रति खासा गुस्सा था। गांव वाले खुलकर इस बात को बोल रहे हैं कि चुनाव के समय किसी भी दल का नेता गांव में आता है तो पुल बनवाने का आश्वासन देता है, लेकिन चुनाव जीतने के बाद आज तक किसी ने भी पुल बनाने के लिए किसी प्रकार का कोई ठोस कदम नहीं उठाया है, ना ही कोई प्रयास किया है।
इसके चलते इस बार निर्णय लिया गया है कि पुल नहीं तो वोट भी नहीं दिया जाएगा। आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि फिलहाल बेगूसराय सीट से Giriraj Singh सांसद है, तो वहीं 2014 में भी भाजपा ही इस सीट पर विजयी रही थी। इसके अलावा बछवाड़ा विधानसभा सीट से 2015 में कांग्रेस के रामदेव राय ने जीत दर्ज की थी, तो वहीं 2010 में कम्युनिस्ट पार्टी का कब्जा था। अंत में सिर्फ इतना कहूंगा कि अगर हमारे जनप्रतिनिधि जनता के समस्याओं और अपने वादों पर खरे उतरते तो शायद जनता को कभी भी मतदान बहिष्कार जैसे कार्यों को करने की जरूरत ही नहीं पड़ती। लेकिन हमारे नेता जनता के बीच केवल चुनाव के समय ही जाते हैं और जीत दर्ज कर फिर पांच साल गायब हो जाते हैं। इस बार फिर से बछवाड़ा ने अपने जनप्रतिनिधि को चुनने के लिए मतदान कर दिया है और अब आगे देखना होगा कि यहां इस बार जनता किसको मौका देती है। फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगा हो तो शेयर कीजिए, Facebook पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक कीजिए, Youtube पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बाकी स्क्रीन पर जो डोनेशन की जानकारी दिख रही है उसके माध्यम से आप हमारी मदद करते रहे। मिलते हैं फिर बहुत जल्द अगले वीडियो में। कैमरे के पीछे खड़े हैं वरुण झा और मैं मोहित कुमार सिंह। धन्यवाद।